Hello friends, this is Rahul. Welcome back to C A D Stylers SolidWorks tutorial series. So friends, आज की इस ट्यूटोरियल में बात करेंगे revolve बॉस और revolve cut की, ठीक है। सो revolve बॉस के लिए और revolve cut के लिए मुझे एक स्केच बनाना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखते हैं revolve बॉस, और मैंने फ्रंट प्लेन को नॉर्मल किया और स्केच मोड ऑन किया। Then एक स्केच बना लेते हैं। पहले तो कंसेप्ट को समझते हैं कि रिवॉल्व होता क्या है, ठीक है। मैंने एक क्लोज बॉडी बनाई है। आपका जो स्केच है वो हमेशा क्लोज रहना चाहिए अगर आप revolve बॉस कर रहे हैं in the case of feature, it means आप सॉलिड रिवॉल्व कर रहे हैं और उस केस में आपको स्केच आपका क्लोज चाहिए, ठीक है। सो जैसे मैंने एक स्केच बनाया है, इसको मैं अनडिफाइंड कर रहा हूँ, आप इसको डिफाइंड कर भी सकते हैं। लाइक like, यहाँ से इसकी डायमेंशन में लेके चलता हूँ फोर्टी, और यहाँ से लेकर यहाँ तक की डायमेंशन मेरे पास आ जाएगी फिफ्टीन। ये जो लेंथ है मेरे पास आ जाएगी थर्टी फाइव, यहाँ से लेकर यहाँ तक की डायमेंशन मेरे पास आ जाएगी ट्वेंटी एम एम, यहाँ की डायमेंशन भी ले लेते हैं थर्टी फाइव, और टोटल लेंथ मेरे पास कितनी हो जाएगी सेवेंटी फाइव। तो भी आप देख सकते हैं ये फुली डिफाइंड हो चुके हैं स्केच। तो आप इसको इस तरह से भी बना सकते हैं, अदरवाइज अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो there is no need. So revolve करेंगे और आपको पूछ रहे हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन, कौन सी एक्सिस है। आप यहाँ पे आपके पास नंबर ऑफ एक्सिस अवेलेबल है, ठीक है। लाइक मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने ये एक्सिस सिलेक्ट की है तो ये इसके अकॉर्डिंग रिवॉल्व हो गया, ठीक है। इसको ओके करते हैं तो रिवॉल्व आपका इस तरह से दिखाई देगा। सो, अगर इसे एडिट करें और इसे मैं क्लियर करता हूँ, तो इसकी अकॉर्डिंग अगर आप ये वाली एक्सिस पिक करेंगे तो इस तरह से आपके पास रिवॉल्व आ जाएगा, ये देखिए, ठीक है। सो डिपेंड्स कि आप एक्सिस कौन सी सिलेक्ट करते हैं और किस तरह का रिवॉल्व आप चाहते हैं, ठीक है। लाइक अगर मैं ये वाली एक्सिस पिक कर रहा हूँ तो इस तरह से रिवॉल्व बन जाएगा, ये देखिए, ठीक है। तो इसका अगर सेक्शन में देखना चाहते हैं तो आप सेक्शन में भी देख सकते हैं। प्लेन सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे, तो इस तरह से आप इसका सेक्शन भी देख सकते हैं। तो इस तरह से आपके पास ये रिवॉल्व आ जाएगा। सो बैक अगर आपने दोबारा सेम एक्सिस सिलेक्ट करनी है तो आप ये वाली एक्सिस सिलेक्ट कीजिए और आपके पास इस तरह से रिवॉल्व आ जाएगा, ठीक है। सो इसी तरह से आपके पास revolve cut आ जाएगा। revolve कट किस तरह से करेंगे उसके लिए हम न्यू विंडो ओपन करते हैं, ओके करते हैं, again front plane, sketch mode on, और यहाँ से मैं एक पॉलीगन बना रहा हूँ।
ठीक है, सिक्स साइड्स ही रहने दूंगा मैं इसमें। और यहाँ पे एक सर्कल ले लेते हैं। सो, अगर आप डिफाइन करना चाहते हैं तो आप डिफाइन कर सकते हैं। सो, यहाँ पे मैं इसकी हंड्रेड वैल्यू ले लेता हूँ और यहाँ से मेरे पास ये फिफ्टी फाइव आ जाएगा। ओके, सो इस तरह से आपके पास ये ऑब्जेक्ट आ जाएगा। Then इसे हम क्या करेंगे, एक्सट्रूड कर लेंगे मिड प्लेन से। इसको मैं फोर्टी एम एम एक्सट्रूड कर लेता हूँ। सो इस तरह से आपके पास लाइक एक नट आ जाएगा। सो, अब नट बनाने के लिए मुझे क्या करना है, ये जो कॉर्नर्स है मुझे सारी इसमें रेडियस चाहिए, फिलेट चाहिए। सो, अगर मैं यहाँ पे फिलेट अप्लाई करूँ तो ये देखिए पूरी एज पिक कर रहा है, एक पॉइंट को पिक नहीं करेगा, बट मेरे को चाहिए सिर्फ कॉर्नर पे। सो, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें रिवॉल्व कट यूज करना पड़ेगा। सो, प्लेन चाहिए मुझे, बिल्कुल सेंटर पे चाहिए। तो जो एग्जिस्टिंग प्लेन्स हैं उनको चेक कर लेते हैं एक बार। ये देखिए ये प्लेन आ रहा है सेंटर पे। सो, इसे नॉर्मल कर लीजिए, स्केच में ऑन कर लीजिए और then इसके बाद हम क्या करेंगे, स्केच बनाएंगे। कन्वर्ट एंटिटीज कर लीजिए, इसे भी और इसे भी। Then fillet apply कर देंगे। सो डिफॉल्ट टेन ही रहने दीजिए और यहाँ पे एक लाइन लगा के इसे मैं एक्सटेंड कर दूंगा और rest of the part is trimmed, और इसे भी हम ट्रिम कर देंगे। हमें सिर्फ यही पार्ट चाहिए। और अगेन ओरिजिन से एक सेंटर लाइन चाहिए because हम ओरिजिन से ही सब कुछ बना रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये वाली जो एक्सिस है बिल्कुल सेंटर पे आ रही है, ठीक है। सो यहाँ से हम क्या करेंगे, रिवॉल्व कट अप्लाई करेंगे, सेंट्रल एक्सिस सिलेक्ट करेंगे तो देख लीजिए इसके साथ ही जो मेरा स्केच बना था वो सारा यहाँ पे रिवॉल्व हो गया। अब ये कट किस तरह से हुए, ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये कट हो गया। तो जो भी नट बनते हैं वो इस तरह से आप उसमें कटिंग दिखा सकते हैं। तो बिल्कुल एग्जैक्ट इसी तरह से ही उसमें एजेस में कटिंग दिखाते हैं, ठीक है। सो अगर आप फिलेट अप्लाई कर रहे हैं तो देख सकते हैं आप ये पूरी की पूरी एज सिलेक्ट करेगा और उसमें आपको वेरिएबल फिलेट भी लगा सकते हैं, बट उसमें आपको काफी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। So this is the best method to make a nut like this. Okay, so इसको अगर आप मिरर करना चाहते हैं तो मिरर भी कर सकते हैं। सो, मिरर के लिए मेरे को प्लेन चाहिए, ये हॉरिजॉन्टल, तो मेरे पास फ्रंट प्लेन आ रहा है। सो, आप देख सकते हैं डिफॉल्ट है मेरे पास ये सिलेक्ट हो चुका है। अगर आप अगर आपके पास ये सिलेक्ट नहीं होता है तो आप इसे यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं और जैसे ही आप ओके करेंगे तो बोथ the sides आपका ये मिरर हो जाएगा। सो, इसको आप इस तरह से भी बना सकते हैं, लाइक मैं अगर इसका स्केच एडिट करूं, सो, अगर मैं इसे भी यहाँ पे मिरर करना चाहूँ स्केच को, तो आप इसको डायरेक्टली भी यहाँ से revolve cut कर सकते हैं दो both the sides. So mirror कर देंगे, ये स्केच आ रहा है मेरे पास about this line, so okay कर देंगे तो आप देख सकते हैं एग्जैक्ट ये भी इसी तरह से बन जाएगा। सो, आपको मिरर करने की भी ज़रूरत नहीं है, स्केच को भी आप मिरर कर सकते हैं और जो आपका फीचर है उसे भी आप मिरर कर सकते हैं। Okay, so friends I hope आपको रिवॉल्व और revolve cut अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो, इसके साथ एक और पार्ट बना के देखते हैं। लाइक like मेरे पास एक शाफ्ट है, तो शाफ्ट को अगर आप बनाना चाहते हैं, लाइक मैं एक सर्कल लगा लेता हूँ यहाँ पे, मेरे पास दो सर्कल हैं। सो, यहाँ पे मेरे पास ये हो गया eighty and this circle is about fifty mm और sixty M M. Okay, then इसके बाद हमारे पास क्या होगा, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, उसकी नीड क्या पड़ी मुझे, लाइक मैं यहाँ पे नाइन्टी एम एम रख लेता हूँ। इसके साथ ही मुझे एक सेंटर एक्सिस चाहिए, ठीक है। सो इसके अबाउट मैं ये जो मेरा सर्कल है, ये जो दो सर्कल मैंने बना रखे हैं, इनको मैं इस सर्कल के अबाउट रिवॉल्व करूंगा तो मेरा रेडियस कितना हो जाएगा, नाइन्टी का हो जाएगा, ठीक है। सो इसको रिवॉल्व करके देखते हैं किस तरह से बनेगा ये। सो आप देख सकते हैं इस तरह से आपके पास ये रिवॉल्व क्रिएट हो जाएगा। सो यहाँ पे आप इसका जो एंगल है वो भी मेंटेन कर सकते हैं। लाइक मेरे को अगर नाइन्टी डिग्री चाहिए तो मैं इसको नाइन्टी डिग्री पे भी रिवॉल्व कर सकता हूँ। तो इस तरह से आप इस इसके एंगल को मेंटेन कर सकते हैं और यहाँ से भी इसको मेंटेन कर सकते हैं। लाइक मेरे को मिड प्लेन चाहिए तो जो स्केच होगा वो मिड प्लेन हो जाएगा और जितना भी एंगल आपने रखा हुआ है वो हाफ हाफ डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पे थ्री सिक्सटी भी रखते हैं तो आप देख सकते हो वन एटी वन एटी के हाफ पे ही रहेगा ये। तो मैं थ्री सिक्सटी अप्लाई करता हूँ तो आप देख सकते हैं वैसे तो ये सेंटर पे रहेगा, पर in case of different angles अगर आप थ्री सिक्सटी के अलावा कोई एंगल लेते हैं तो वहां पे ये आपको दिखाई देगा कि ये सेंटर पे है कि नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे बना सकते हैं। तो सेम यहाँ पे भी वही ऑप्शंस हैं जैसे मैंने आपको एक्सट्रूड में बताए थे, तो up to the vertex, up to the surface और ऑफसेट फ्रॉम सरफेस। अगर आपके पास कोई वर्टेक्स है या सरफेस है तो आप उसको वहां तक भी सिलेक्ट करके रिवॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमारे पास वर्टेक्स भी नहीं है, सरफेस भी नहीं है, सो ओनली हम मिड प्लेन ही यूज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे मिड प्लेन और ब्लाइंड दोनों कंसेप्ट को यूज किया है, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे बना सकते हैं और इसके ऊपर भी अगर आप कुछ क्रिएट करना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो, इस तरह से आप रिवॉल्व के कंसेप्ट्स को यूज कर सकते हो। Okay, that's all for today. Thank you so much for watching this video. Thank you so much.